स्वागत है फ्रेंड्स आपके अपने Home Science चैनल में। हम क्लास ग्यारहवीं की पाठ नौ पढ़ रहे थे, जो क्या है, पोषण से संबंधित जानकारी बताता है और कितने के लिए, खास तौर पे बच्चों के लिए। इस क्लास, इस चैप्टर में हमें सभी प्रकार से बच्चों को किस प्रकार से स्वास्थ्य से संबंधित रखा जाए, किस प्रकार से स्वास्थ्य से संबंधित यह चैप्टर हमें जागरूक कर रहा है, इस चीज़ को हम इस चैप्टर में सीखते हैं, जो कि न केवल हम अपने पेपर की तैयारी करते हैं बल्कि स्वयं की भी देखभाल कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि कहाँ तक हम पढ़ लिए थे। हम ये सब पढ़ लिए थे, ठीक है ना, ये सब हम पढ़ लिए थे। इसके आगे देखना, ये सब हम देख लिए थे कि किस प्रकार से बच्चों को कम लागत वाली अल्पाहार स्नैक के रूप में उदाहरण किया गया कि किस प्रकार से बच्चों के लिए हम लंच बॉक्स, घर पे खाने के लिए अल्पाहार, इन सब चीज़ों का हम कम वे में तैयार कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये सब हम पढ़ चुके हैं। आगे देखते हैं कि कहाँ से हमें पढ़ना है। अब यहाँ से पढ़ना है, ठीक है ना। थोड़ा सा बच गया था कि विशेष आहार, विशेष आहार का मतलब क्या होता है। देखिए यहाँ से क्वेश्चन बन ही जाता है कि विशेष आहार निम्न में से है। अब देखिए विशेष आहार किसे कहते हैं। कुछ बच्चों को उनकी योग्यता के आधार पर उनके आहारों एवं दैनिक आहार के समय पर परिवर्तन की आवश्यकता पड़ सकती है। अब मान लीजिए कोई माँ गर्भवती थी और उस गर्भावस्था में माँ ने आयोडीन की मात्रा सही वे में नहीं लिया, तो जो नवजात शिशु जन्म लेगा उसमें वो कमी पाई ही जाएगी। तो वो क्या है, वो कमी जो पाई गई है आयोडीन की कमी, जब छह माह के बाद बच्चा बड़ा, बड़ा होता है, पूरक आहार उसे देते हैं, जो कि हमने ऊपर बहुत अच्छी तरह पढ़ा है कि पूरक आहार क्या होता है, कितने भागों में विभक्त है। तो वही जो पूरक आहार जब देते हैं ना, तो उसमें मान लीजिए कि आयोडीन की मात्रा का विशेष ध्यान दिया गया उसके आहार में, ठीक है ना, हल्का सा बढ़ा के दिया जाने लगा। उसके, उसे लौह तत्व की कमी है तो उसे लौह तत्व वाले चीजें दिए गए, कैसे भी जैसे भी हमें वो लगे वैसे हम देंगे। मान लीजिए कि डेट्स तो खाएगा नहीं बच्चा, ठीक है ना, तो गुड़ है, चुकंदर के जूस है, अनार के जूस है, ये सब बहुत चीजें हैं। इसके साथ ही ये जो विशेष करके उसके भोजन तालिका में हम अलग से कुछ मेंशन करेंगे ना, उसी को कहा जाता है कि विशेष आहार। देखिए उसी को कहा जा रहा है कि आहार के समय में परिवर्तन की आवश्यकता पड़ सकती है, ठीक है ना। स्पास्टिक बच्चों को विभिन्न खाद्य संरचनाओं वाला खाद्य पदार्थ अप्रिय लग सकता है। स्पास्टिक संरचनाओं वाले, एक बार देख लीजिए कि स्पास्टिक बच्चों के विभिन्न खाद्य पदार्थ में स्पास्टिक बच्चे किसे कहते हैं। देखिए ये ये बच्चे ना नोट करिएगा, हाँ, कि ये बच्चे क्वाड्रिप्लेजिया से ग्रसित होते हैं, ठीक है ना, ग्रसित होते हैं। और ये क्या है, ये गंभीर बीमारी है, ठीक है ना। और इसमें क्या होता है कि उन्हें निगलने कठिनाई होती है। और कभी-कभी जान जाइए कि ये क्वाड्रिप्लेजिया जो रोग है ना, ये क्या होता है कि बौद्धिक विकलांगता भी देता है, हैं? क्या देता है कि ये जो है ना बौद्धिक विकलांगता देता है, है ना। नोट करिएगा, ऐसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं। तो देखिए जो स्पास्टिक बच्चों के विभिन्न खाद्य पदार्थ, खाद्य पदार्थ संरचनाओं वाले खाद्य पदार्थ अप्रिय लग सकते हैं, अर्थात उन्हें घोटने में जब दिक्कत होगा तो उन्हें क्या होगा, अप्रिय लगेगा ही, उन्हें कुछ भी अच्छा नहीं लगेगा। पतले तरल पदार्थों को गाढ़ा किया जा सकता है तथा भूखे अथवा ढेले ढेलेदार भोजन को टुकड़ों में काटा जा सकता है। अर्थात जो टुकड़े आप ऐसे बड़े-बड़े पीस में काट रखे हैं, है ना, बड़े-बड़े पीस में जो काट रखे हैं उसे क्या करते हैं, छोटे टुकड़े में भी काट सकते हैं, है ना, छोटे टुकड़े में भी काट सकते हैं अथवा मुलायम बनाया जा सकता है ताकि वे बच्चे आसानी से निगल सके। देखिए निगलने में समस्या होती है इनको, ठीक है ना, तो नोट करिएगा ये इस चीज को, है ना, क्वेश्चन यहाँ से पूछ सकता है। निगलने में परेशानी, <coughs> निगलने में यहाँ पे परेशानी होती है, हमने बताया। यदि आवश्यकता पड़े तो फीडिंग ट्यूब का इस्तेमाल किया जा सकता है। यदि बच्चा छोटा है ना तो निगलने में देखते हैं ना फीडिंग ट्यूब का क्या होता है, इस्तेमाल किया जाता है। कुछ, कुछ अशक्त बच्चों में मोटे होने की प्रवृत्ति होती है, कुछ बच्चों में मोटे होने की प्रवृत्ति होती है जिससे भोजन करना कठिन हो जाता है। स्वलीनता रोग ऑटिज्म वाले बच्चों में स्वाद तथा गंध की इंद्रियां परिवर्तित हुई होती हैं, जिसके कारण भोजन ग्रहण करने से उनके गुण और दुष्प्रभाव पड़ सकते हैं, है ना। आगे देखते हैं, उन्हीं पसंद को ध्यान में रखते हुए अतिरिक्त वसा, सीमित तरल पदार्थ, विशेष फार्मूला, अन्य आहार संबंधी परिवर्तन किए जा सकते हैं। अतिरिक्त वसा, अब मान लीजिए अगर जो जमने वाले फैट हैं, मतलब घी है, मक्खन है, ठीक है, तो इन चीज़ों को ना देके उसमें परिवर्तित करिए। सीमित तरल पदार्थ होके, कम से कम तरल पदार्थ होके, सीमित तरल पदार्थों के विशेष फार्मूला अपनाइए कि जिस प्रकार से बच्चा लेना चाहता है उसे किस प्रकार से हम सही वे में दे पाए। अन्य आहार संबंधी परिवर्तन किया जा सकता है। वे सभी खाद्य पदार्थ जिनके प्रति विशेष आवश्यकताओं वाले बच्चे को एलर्जी, उन्हें उनकी आहार से तुरंत हटा दिया जाए क्योंकि उससे नुकसान हो सकता है। जो अर्थात जो उनकी एलर्जी, जो अगर मान लीजिए इन चीज़ों से जिन बच्चों को एलर्जी हो रहा है उन्हें क्या किया जाए, इन आहार तालिका से हटा दिया जाए, हैं। तो आगे देखते हैं प्रतिरक्षण क्या है। प्रतिरक्षण, प्रतिरक्षण का मतलब है ही कि आप समझ जाएंगे कि टीकाकरण। संचारी रोगों को, संचारी रोगों का सामना करने के लिए अब कुछ टीके उपलब्ध है। अर्थात जो रोगें फैल फैलती है ना, एक दूसरे में फैलती है, उसी को हम क्या कहते हैं, संचारी रोग कहते हैं, है ना। जैसे टाइफाइड हो गया, टीबी हो गया, और ये आपका टीबी को ही हम क्षय रोग कहते हैं, चेचक हो गया, ठीक है। तो ये सब क्या है, आपके फैलने वाले रोग हैं जो कि संचारी रोग है, और संचारी रोग को सामना करने के लिए कुछ टीके उपलब्ध हैं। ठीक है, टीकाकरण होता है तो हमने डब्ल्यू एच ओ के क्लास में क्या पढ़ा है कि वो जड़ से समाप्त हो जाता है वो रोग, नीचे, और फिर होता भी नहीं है। नीचे सारणी होता होने का वो भी होता है ना, तो हमारे अंदर जो टीकाकरण वाले जो एक्टिव होते हैं, जो उसे क्या कहते हैं, जो पावर या फिर ऊर्जा एक्टिव होते हैं ना, रोग प्रतिरोधक क्षमता, हाँ, वो क्या करते हैं, उन्हें इन्हेंस कर देते हैं, है ना, तो होता नहीं है। नीचे सारणी छः को देखें, यही है आपकी सारणी, देखिए छः, सारणी छः को देखें तथा ध्यान दें कि विद्यालय पूर्व बच्चों में डीपीटी, ओपीवी की बूस्टर खुराक के अतिरिक्त एमएमआर तथा टाइफाइड के टीके लगाए जा, जाते हैं। अब देखिए हमने पिछले क्लास में तो ये देखा कि एक से बारह माह तक के बच्चों को, बारह माह तक के बच्चे को देखा था ना, जन्म से, जन्म से बारह माह। अब यहाँ देखिए बच्चे को क्या पंद्रह माह सीधे आ गया कि तेरह चौदह हटा आपका, भाई दो माह से तो इसमें उसमें हो सकता है। तो पंद्रह माह से देखिए, पंद्रह माह से अट्ठारह माह का क्या कितने, ये वो इधर एज बता रहा है और इधर टीकाकरण, तो पंद्रह माह से अट्ठारह माह का यदि आपका बच्चा हो गया है तो M M R, M M R, खसरा, कनपेड़ा एवं रुबेला का टीका है, रुबेला का टीका है, इसे लगवाना चाहिए। दूसरा देखते हैं कि क्या है, दूसरा क्या है, सोलह माह से दो वर्ष का जब हो जाए, सोलह माह से दो वर्ष का हो जाए तो डीपीटी, ओपीवी और बूस्टर खुराक दें।
अगला देखते हैं, अगला क्या है आपका, दो वर्ष का हो जाए तो टाइफाइड का टीका लगवाइए। और यदि बच्चा, जब बच्चा आपका पाँच वर्ष का हो जाए तो डीटी डीटी का टीका लगवाइए, है ना। और दस से सोलह वर्ष का हो जाए तो टिटनेस टॉक्साइड टीटी का टीका लगवाइए। और जब बच्चा आपका अट्ठारह, चौबीस, तीस या छत्तीस माह है यहाँ दिया, ठीक है ना, माह का हो जाए तो कितने का आपका लेगा, अर्थात देखिए अट्ठारह ये क्या दो वर्ष से भी ले रहा है, अर्थात यही ये टीका लग जाएगा दो वर्ष, दो वर्ष वाले में के बीच में भी। लेकिन देखिए छत्तीस माह तक क्या विटामिन ए ड्रॉप, और विटामिन ई ड्रॉप तो यहीं से दिया जाने लगता है, है ना, तो उसे मेंशन किया है, इसे याद कर लीजिएगा, यह ध्यान देने वाली चीज है। अब तक क्या सीखे हैं, अब पहला देखिए आपके चार वर्षीय बच्चे को कितनी कैलोरी ऊर्जा की आवश्यकता है, क्या आपने सीखा ये चैप्टर पढ़ के। दूसरा, यदि आपका बच्चा चार वर्ष का है तो कितनी कैलोरी देंगे। विद्यालय पूर्व बच्चों में आहार आयोडीन, आयोडीन, लौह तत्व, कैल्शियम, प्रोटीन की क्या महत्व है, क्या इसे आप समझी स्वयं में। तीसरा है कि अर्थात इन इन चीज़ों से क्या क्या मिलता है, आप देंगी अपने बच्चे को तो बच्चा उस चीज़ से ग्रसित नहीं होगा, तो इस चीज़ को आप समझी और समझी हैं तो पढ़ते समय ही ध्यान में आ जाएगा, और ना समझी हो के तो पीछे का क्लास देखिए, आराम से समझ में आ गया। विद्यालय पूर्व बच्चों के लिए आहारों की योजना बनाते समय किन तीन पहलुओं को ध्यान में रखा जाना चाहिए, है ना, तो इसे अभी हम जस्ट पिछले वाले क्लास में हम देखे हैं। और चौथा क्या, विद्यालय पूर्व बच्चों के आहार में स्नैक्स क्यों महत्वपूर्ण है, वो भी हमने पिछले क्लास में देखा। और पांचवा क्या है, एमएमआर टीका किस किस लिए लगाया जाता है, है ना। तो आइए आगे देखते हैं कि अब क्या बताया जा रहा है। विद्यालय जाने वाले बच्चों के स्वास्थ्य, पोषण एवं स्वस्थता, ठीक है ना। अब ये बच्चे विद्यालय छह वर्ष के पहले के तो बच्चे विद्यालय जा नहीं रहे थे, अब सात वर्ष से बारह वर्ष के बच्चे क्या हो रहे हैं, विद्यालय जा रहे हैं। विद्यालय जाने वाले बच्चे शारीरिक रूप से अत्यंत ही सक्रिय होते हैं। sancharirog में बच्चा अब ज़्यादा प्रभावित नहीं होता है क्योंकि वह अवस्था तक वह काफ़ी शक्तिशाली हो जाता है। अर्थात आपने उसे तरह तरह के पोषक तत्वों को दे दिया है, जो पोषक तत्व उसके अंदर विद्यमान है, उसकी जो भी ऊर्जा है, प्रोटीन है, खनिज लवण है, जो भी उसके अंदर है, वो उसे क्या कर दी है, उसके अंदर के पार्ट को क्या मजबूत बना दी है, ताकतवर बना दी है, ठीक है ना। देखेंगे अब विकास प्रक्रिया अपेक्षाकृत धीमी हो जाती है तथा इस इस आयु में क्या होती है, धीमी हो जाती है। नोट कर लीजिएगा कि किस आयु में धीमी हो जाती है, तो सात से सात वर्ष से बारह वर्ष ठीक है ना, थोड़ी धीमी हो जाती है। इसके पहले खूब तेजी से बढ़ती है। शरीर में धीरे धीरे परिवर्तन होने लगता है। विशेष रूप से 9 से 10 वर्ष तक उससे आगे वर्षों में बालक एवं बालिकाओं के विकास के पैटर्न में भिन्नता दिखाई देती है, है ना। हम खुद ही देखते हैं विद्यालय जाने वाले विद्यालयी बच्चों और पोषणी संबंधी आवश्यकताएं। यद्यपि यह वृद्धि एक अव्यक्त अवधि है, अर्थात वृद्धि स्पष्ट स्पष्ट रूप से दृष्टिगोचर नहीं होता, परंतु परंतु अब बच्चे की अनेक गतिविधियों के कारण उनकी दिनचर्या व्यस्त होती है, इसीलिए उनकी ऊर्जा को बचाए रखना बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब दिनचर्या का मतलब क्या है, बच्चे जब स्कूल जाने लग रहे हैं तो सुबह ही क्या हो रहा है कि 5 बजे ही बच्चे उठ जा रहे हैं, उनको नित्य कर्म करवाया जाए, नहाए धोए तैयार होके कुछ खाए पिए, 7 बजे तक तो सारे बच्चे स्कूल जाते हैं। तो वो क्या है, बच्चे सुबह से ही उठ रहे हैं, स्कूल है, स्कूल का टाइमिंग अधिकतम 3 बजे तक होता ही है, 3 है, 3:30, 4 बजे तक बच्चे क्या है स्कूल में हैं, वहाँ भी एक्टिव ही हैं बच्चे, बैठ के पढ़ना लिखना। घर पे आए तो घर पे भी थोड़ा खेलना कूदना, फिर उसके बाद से ट्यूशन है, फिर स्कूल की होमवर्क है, फिर रात में एक दूसरे से बोलते बात करें, तो क्या है बच्चों को ज़्यादा इस समय ध्यान रखना। 9 वर्ष की आयु तक के बालक एक बालिकाओं दोनों के लिए पोषण संबंधी आवश्यकताएं समान होती हैं। सब मिला के आप जानिए कि जब तक किशोरावस्था पूरा ना हो जाए, इन सारी अवस्थाओं में बहुत ही ध्यान देना होता है बच्चों के लिए पोषण संबंधी जानकारी। उनके पश्चात बालक एवं बालिकाएं कुछ पोषण तत्वों की आवश्यकताओं में अंतर आ जाता है। आपको याद होगा कि बालिकाओं के लिए ऊर्जा की आवश्यकता लगभग वही रहती है, है ना। बालिकाओं के लिए ऊर्जा की आवश्यकता वही रहती है। नोट करिएगा कि पूछ लेता है कि क्या बालिकाओं के लिए ऊर्जा की आवश्यकता वही रहती है, तो हाँ वही रहती है। ऐसे ही छोटे मोटे क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है ना। तो कंफ्यूज होते हैं कि वही रहेगी कि नहीं, बच्चा लड़का भी तो खेलेगा, लड़की भी खेलेगी, उसे भी ऊर्जा चाहिए, उसे भी नहीं चाहिए, तो तो मन में बहुत विचार आते हैं। लेकिन जो असल में यही होता है ना कि जो बुक और कॉपी में हमें मेंशन होता है ना, वही चीज़ आयोग मानता है, तो हमें उस पर ध्यान दे लेना चाहिए और यही छोटी छोटी चीज़ें हमसे मिस हो जाती है, है ना। तो देख लीजिएगा। किंतु अस्थि की वृद्धि एवं मासिक स्राव की तैयारी में सहायता के लिए उन्हें प्रोटीन, लौह तत्व तथा कैल्शियम की अधिक मात्रा में। अब मान लीजिए मासिक स्राव आने वाला 12 वर्ष तक, बारह वर्ष के बाद तो देखती हैं मासिक स्राव आता है, जिसे मेंस्ट्रुएशन साइकिल कहते हैं या फिर पीरियड्स बोलते हैं। तो उस समय क्या होता है, रक्त स्राव होता है मासिक स्राव में, और जो कि ये शुरुआती होती है, तो शुरुआती में ज़्यादा ही ऐसे होती है रक्त स्राव। तो क्या होता है कि उस समय प्रोटीन, भाई प्रोटीन एनर्जी भी तो उनकी वो होगी, प्रोटीन चाहिए ताकि अंदर टिश्यूज बनते रहें, कोशिकाएं, नई कोशिकाएं डेवलप होती रहें। और लौह तत्व जब यहाँ मासिक स्राव में रक्त का ज़्यादा स्राव होता है तो जिससे क्या होगा कि लौह तत्व की भी उसे सही मात्रा देनी चाहिए। अर्थात तरह तरह के देखिए अनार है, ये चुकंदर हो गया, डेट्स हो गया, घर पे क्या ये गुड़ वगैरह रहते ही हैं, शहद है, तो ये सब क्या है, लौह तत्व के लिए बहुत ही अच्छे सोर्स माने जाते हैं। और क्या कह रहा है, तथा कैल्शियम की अधिकता। अब इन सब में क्या होता है कि कैल्शियम की अधिकता भी चाहिए। क्यों? क्योंकि वो, जो हार्मोन्स चेंज होते हैं तो अभी इस अवस्था में भी लंबाई चौड़ाई बढ़ती रहती है, जिससे क्या होती है कि हड्डियां मजबूत रहे, जिसके लिए कैल्शियम की आवश्यकता होती है। हड्डियां लीजिए चाहे दांत लीजिए, ठीक है ना, तो इन सबों से क्या कैल्शियम की आवश्यकता होती है, मात्रा की आवश्यकता पड़ती है। 10 से 12 वर्ष के लड़कों को अधिक कैलोरी की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है ना। अब देखिए कि जो 10 से 12 वर्ष के लड़के हैं ना, लड़कों के लिए कितने, हाँ, लड़कों के लिए कैलोरी की आवश्यकता पड़ती है, है ना, कैलोरी की आवश्यकता पड़ती है, नोट करिएगा, ताकि किशोरावस्था के दौरान उनकी वृद्धि में तेजी तेजी के लिए कैलोरी के पर्याप्त रिजर्व को बनाए रखा जा सके। अब इधर देखिए क्या दिया है, विद्यालय जाने वाले बच्चों के लिए अनुवांशिक 7 वर्ष से 12 वर्ष के लिए क्या दिया है, आईसीएमआर द्वारा अनुसंधित poshak tatva दिया है, है ना, poshak tatva. इसे जरूर एक बार पढ़ लीजिएगा कि आयु के अनुसार दिया है कि यदि बालक, इधर बालक के लिए दिया है और इधर बालिका के लिए दिया है, है ना। इधर क्या दिया है कि बालिका के लिए दिया है और इधर आपका बालक के लिए दिया है, तो दोनों के लिए क्या करिएगा, पढ़ जाइएगा कि कितना। देखिए सभी दिया है कि ऊर्जा, प्रोटीन, वसा, कैल्शियम, लौह तत्व, vitamin, retinol, B carotene, thiamine, riboflavin, pyridoxine, folic अम्ल, ठीक है ना। तो इन सब चीज़ों को दिया है, आप देख लीजिएगा कि क्या चीज़ लड़कियों से, बस इतना देखिएगा कि लड़कियां लड़कों से किन चीज़ में ज़्यादा लेना चाहिए लड़कियों को और लड़कों को लड़कियों से कितना कम, ऐसे ही पूछता है। अब अगला देखते हैं क्या है, विद्यालय जाने वाले बच्चों के लिए आहार योजना। विद्यालय पूर्व पूर्व बच्चों के लिए आहार योजना के सभी पहलुओं तथा निर्देशों का अनुकरण करते हुए ऐसा लग सकता है, ऐसा लग सकता है कि कि विद्यालय जाने तक बच्चे आहार अंतर्ग्रहण का एक विशेष पैटर्न स्थापित कर लेते हैं। अर्थात आहार क्या करते हैं, सुबह को अपना टाइम से खा लेते हैं, पी लेते हैं, लंच बॉक्स में जो ले जाते हैं उसे भी फिनिश कर लेते हैं। तो उसी का कुछ सीमा तक आप सही हैं, किंतु विद्यालय गामी बच्चों के लिए संतुलित आहार योजना अन्य पहलुओं से भिन्न हो सकती है। आइए हम इस पक्ष पर चर्चा करें। विविधता लाना, विविधता लाना हम जानते हैं कि कोई भी एक भोजन निर्धारित मात्रा में सभी poshak tatva प्रदान नहीं करता है, वाकई नहीं करता है, नहीं करता है, कर सक नहीं कर सकता है, जिसके बच्चे को प्रतिदिन आवश्यकता पड़ती है। अतः विविध प्रकार के विविध प्रकार के भोजन की अब मान लीजिए ग्रीन वेजिटेबल है, उसमें खनिज लवण मिलेगा, दाल वाले हैं जितने भी आपके क्या है फली वाले चीज़ है उसमें प्रोटीन मिलेगा, जितने भी क्या है दूध के आइटम है, डेयरी के आइटम है, दूध, दही, छाछ, पनीर, मक्खन, बटर, घी, ये सब क्या है दूध प्रोडक्ट है, तो इसमें प्रोटीन की रिच सोर्स रहेगा, है ना। जितने भी फ्रूट है उसमें तरह तरह के विटामिन खनिज लवण रहेंगे, तो ये सब चीज क्या है अलग अलग आपको देंगे। मीठे जो भी सोर्स हैं वो आपके ऊर्जा सोर्स देते हैं। तो इसी तरह से हर चीज़ों की बच्चों के थाली में आवश्यकता है कि भोजन या खाद्य पदार्थ खाने से अधिक तर्कसंगत पोषण संदेश है। विविधता होने से नए खाद्य पदार्थों को स्वीकार किए जाने की संभावना बढ़ जाती है। और मान लीजिए उन्हीं खाने को अगर आप तरह तरह से बना रही हैं, उसी सब्जी को तरह तरह से बना रही हैं, कभी कोफ्ता बना दी, कभी सूखा बना दी, कभी भूजी बना दी, कभी सूप वाला बना दी, तो क्या होता है कि उसमें विविधता बढ़ती है, संभावना बढ़ती है खाद्य पदार्थ को स्वीकार करने में, अर्थात खाने का मन ज़्यादा होता है, तरह तरह से हम खाते हैं। मान लीजिए उसकी सूखी नहीं अच्छी लगती तो उसकी सूप वाली सब्जी अच्छी अच्छी लगती है, है ना। तो देखते हैं आज का क्लास यहीं समाप्त करते हैं। अच्छा इसे देख लेते हैं, है ना, इसे देख लेते हैं थोड़ा। अच्छा पोषण सुनिश्चित करना, अच्छा पोषण सुनिश्चित करना। हम जानते हैं कि इस उम्र में बच्चे को अपेक्षाकृत अधिक प्रोटीन, अधिक प्रोटीन, कैल्शियम, लौह तत्व, आयोडीन की आवश्यकता पड़ती है। उन्हें सब्जियों, फल, साबुत अनाज, सब्जियों, फल, साबुत अनाज खाने के लिए प्रेरित किया जाना चाहिए। फल तथा सब्जियां उनके आहारों में बृहद पोषक तत्वों में शामिल करना चाहिए। और किसे? फल तथा सब्जियों को बृहद पोषक तत्वों में शामिल की जाने किया जाना चाहिए कि सघनता को बेहतर करती हैं, ठीक है ना। तथा साबुत अनाज हृदय रोग, साबुत अनाज जो होता है, मेंशन करिएगा कि जो आपका साबुत अनाज होता है, जो साबुत अनाज होता है, जो साबुत अनाज होता है ना, वो हृदय रोग तथा मधुमेह मधुमेह जैसे रोगों को खतरा से कम करता है। नोट कर लीजिएगा ये क्वेश्चन। देखिए हृदय रोग से संबंधित बहुत क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं और मधुमेह से संबंधित तो पूछेगा ही पूछेगा, क्योंकि इंडिया क्या है, भारत क्या है, दोहरे कुपोषण का शिकार हो रहा है, ठीक है ना। अब तो बच्चे भी मधुमेह के शिकार हो रहे हैं। जैसे रोगों के खतरों को कम करने के लिए, जैसा कि पहले बताया जा चुका है कि आयोडीन युक्त नमक आयोडीन की कमी से बचने वाले बचने का सबसे सरल रास्ता है। संतृप्त वसा, नमक एवं चीनी का सीमित मात्रा में सेवन करें। संतृप्त वसा कौन सी होती है? जो जम जाती है, है ना, तो उससे बचने का क्या करें, आप बहुत कम मात्रा में वो करें। आप जानते हैं कि स्कूल जाने वाले बच्चों का विकास, स्कूल जाने वाले बच्चों का विकास विकास धीमा हो गया, ठीक है ना। सात से जो बारह माह है वो बच्चों का विकास क्या हो गया, धीमा हो गया। नोट करिएगा, ये क्वेश्चन यहाँ से भी पूछ सकता है।
तो ये खेल लो मैं नहीं तो अगर तुम पक्का बता दो
कुल कैलोरी में से बीस प्रतिशत बीस प्रतिशत कैलोरी वसा के रूप में ली जानी चाहिए। वसा एवं चीनी की प्रचुरता वाले आहार मोटापे के खतरे तथा इसे संबंधित समस्याओं को बढ़ाते हैं, ये तो हमें वाकई पता है। अधिक चीनी युक्त खाद्य पदार्थ, अधिक अधिक चीनी युक्त खाद्य पदार्थ सॉरी का चीनी चीनी की प्रयुक्ता वाले आहार मोटापे के खतरे तथा इससे संबंधित समस्याओं को बढ़ाते हैं। अधिक चीनी युक्त खाद्य पदार्थ दांत संबंधी बीमारियों के कारण बनते हैं। अब देखिए किसके कारण बन सकते हैं, दांत संबंधी बीमारियों के कारण बन सकते हैं, ठीक है ना। नोट करिएगा कि अधिक चीनी युक्त खाद्य पदार्थ दे देगा क्वेश्चन में दे सकता है कि अधिक चीनी युक्त खाद्य पदार्थ किस किस किसके बीमारियों को कारण बन सकते हैं, तो दांत संबंधी देखते हैं ना, दांत ही जल्दी बच्चों के खराब होते हैं। अब ये जितने छोटे छोटे बच्चे हैं बहुत ज़्यादा डेयरी मिल्क के खा लिए, बहुत ज़्यादा किटकैट है, हमेशा उन्हें चॉकलेट पसंद ही आता है, चाहे कितना भी लेते रहे, है ना। तो क्या होता है बच्चों के कि दांतों पे बहुत जल्दी असर पड़ता है, दांत ही टूटने लगते हैं, देखते हैं दांत में कीड़े लगने लगते हैं, दांत काले होके टूटने लगते हैं, तो उसी को कहा जा रहा है बनते हैं। सोडियम का अधिक मात्रा में सेवन रक्तदाब को बढ़ा देता है। यहाँ भी नोट करिएगा कि सोडियम का अधिक मात्रा में सेवन रक्तदाब को क्या करता है, बढ़ावा दे सकता है, जिसके फलस्वरूप लकवा लकवा, गुर्दा, हृदय बीमारियों से खतरा बढ़ जाता है। क्या आप जानते हैं कि आजकल छोटे बच्चे प्रायः मधुमेह, वाकई ये तो हमें पता है, हम खुद स्वयं देखते हैं कि बच्चे आजकल छठी क्लास में ही है, पांचवी में ही है और खूब मोटे मोटे हैं। आ, कुछ पेरेंट्स तो खुश होते होंगे कि मेरा बच्चा हेल्दी है, लेकिन ये ये उस जगह पे हेल्दी का काम नहीं है, है ना। तथा उच्च रक्तदाब का बार बार शिकार हो रहे हैं, बहुत ही आगे चल के खतरनाक हो सकता है। नाश्ता अवश्य करें, नाश्ता अवश्य करें। नाश्ता एक विशेष आहार है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसे ही पूछ लेता है कि नाश्ता निम्न में से क्या है, है तो आवश्यक आहार है, जरूरी आहार है, विशेष आहार है।
फ्रेंड्स, जो भी मैं क्वेश्चन नोट करा रही हूँ उसे वाकई ध्यान दीजिएगा, बहुत ही ज़रूरी होता है। देखिए, इसीलिए एक एक लाइन पढ़ने से यही हमें फ़ायदा मिलता है कि सारे क्वेश्चनों का हमें पता चल जाता है। इसमें प्रोटीन एवं ऊर्जा अधिक से अधिक होनी चाहिए। रात भर, अर्थात देखिए नाश्ता जो बनता है उसमें ज़्यादा मात्रा में क्या होना चाहिए, प्रोटीन और ऊर्जा होना चाहिए, क्योंकि वही थोड़ा सा हम वो खाते हैं और नाश्ता करके और बाकी कामों में लग जाते हैं, बच्चे पढ़ने चले जाते हैं या फिर कुछ ज़्यादा टाइम हम बिता लेते हैं। रात भर खाली पेट रहने के उपरांत बच्चे को सुबह नाश्ता कभी भी छोड़ने नहीं देना चाहिए। सुबह का नाश्ता न खाने से उनके शारीरिक एवं मानसिक कार्य निष्पादन पर नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा, है ना। अगर यदि बच्चों को ना, नाश्ता ना दिया जाए तो क्या होगा, शारीरिक, भाई बच्चे वही तो टाइम है कि बच्चों को ग्रोथ करने का, ग्रोथ करने का विकास उनका होता है, उनके शरीर के अंदर के सारे पार्ट अभी डेवलप होते रहते हैं, अर्थात विक, विकसित होते हैं, है ना। अभी उतने मजबूत तो होते नहीं, जो भी इनके लंग्स हैं, गुर्दा है, किडनी है, लीवर है, जो भी चीज़ें हैं, तो वो, वो क्या होंगे, वो शारीरिक एवं मानसिक। अब बच्चे क्या है, अगर बच्चे सही रूप से इन चीज़ों को खाएं ना, सही से खाएं पिए ना, तो वो शक्तिहीन भी होंगे, चुस्त दुस्त नहीं रहेंगे, उनकी मांसपेशियां एक्टिव नहीं रहेंगी, और एक्टिव नहीं रहेंगी तो मानसिक कार्य भी। अब बच्चा क्यों, क्योंकि पढ़ने भी जा रहा है तो पढ़ने में मन नहीं लगेगा। इसी मानसिक कार्य को संपादित यहाँ पे ध्यान देने की बात कर रहा है, क्योंकि बच्चा स्कूल जाने की बात यहाँ पे हो रही है कि अब बच्चा स्कूल जा रहा है तो मानसिक कार्य क्या है, पढ़ाई, पढ़ाई आपका क्या है, मानसिक कार्य है, जाना आना, नहाना धोना, ड्रेस पहनना, ये सब क्या है, शारीरिक गतिविधि हो गई। तो मानसिक कार्य में उसका नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा, अर्थात पढ़ने में मन नहीं लगेगा, है ना। तो उसी बात को कह रहा, तो ध्यान दीजिए। तथा कैलोरी एवं पोषक तत्वों की क्षति शेष दिमाग में पूरी नहीं की जा सकती। अब आगे देखते हैं, भोजन बनाने की योजना में बच्चों को शामिल करें। जैसे जैसे बच्चे बड़े होते हैं उन्हें उनके भोजन की योजना में शामिल किया जाना चाहिए। उन्हें अपनी पौष्टिक खाना खाने के लिए रुचि बढ़ेगी। अमृता का अमृता का आठ वर्ष का एक बेटा तथा एक दस वर्ष की बेटी है। वह उनके पसंद एवं संतुलित आहारों की योजना बनाने के लिए उनके विचार विमर्श करती है। वह उन्हें सामग्री खरीदने के लिए अपने साथ ले जाती है तथा उन्हें भी बताती है कि कच्ची भोजन कच्ची भोजन सामग्री खरीदते समय क्या क्या ध्यान देना चाहिए। क्या आप नहीं सोचते हैं कि वह उनके पौष्टिक भोजन परोसने के कार्य को आकर्षित बना देती है? इसके अतिरिक्त बच्चों को उनकी उम्र के अनुरूप भोजन को पकाने तथा परोसने के समुचित कार्य खिलाती है।
सॉरी कार्य सिखाती है। ऐसा करने से बच्चों में उत्साह बढ़ता है और उनमें भोजन के प्रति स्वास्थ्य और सकारात्मक धारणाएं विकसित होती हैं। अर्थात देखिए हमने देखा ना कि ये बच्चा अब सात से बारह साल का हो गया है। अब बच्चों को हमें मार्केट ले जाना चाहिए, जो भी जब हम साग सब्जी खरीदें या फिर घर के बाहर ही साग सब्जी खरीदें तो उससे पूछना चाहिए कि बेटा क्या खाओगे, तो वो तरह तरह की सब्जी देख के ना सब्जियों पे आकर्षित होता है और कहेगा आज हम ये खाएंगे। अच्छा वो अगर खरीदवा लिया है, वो उसे ले लिया है तो खाएगा जरूर ही। देखते हैं ना बच्चों में ऐसे होता है कि हाँ झूठी बोले लेकिन खाए, अच्छा खा तो रहा है, खाएगा जब उसका टेस्ट पता चलेगा तब बच्चा उसे खाने में पसंद करने लगेगा, है ना। और कोई भी सब्जियां ये नहीं है कि आपके लिए खराब करेगी, और बच्चों को बार बार दिखा के ऐसे लेंगे तो बच्चे बार बार अलग अलग टाइप के सब्जी खरीदवाएंगे, अलग अलग टाइप के क्या करेंगे, फ्रूट्स लेंगे, वेजिटेबल लेंगे, इसके साथ ही जो भी अन्य चीज़ें हैं, तो बच्चों का क्या होगा, खाने पीने के जरिए लगाव बढ़ेगा और इसके जरिए बच्चे अलग अलग टाइप के सभी चीज़ें खाएंगे। क्यों? क्योंकि वो स्वयं पसंद करके लेवाए रहते हैं। अब जो भी सब्जियां जब ठेले पे लगी रहती हैं या फिर हम सब्जी मंडी वगैरह में जाते हैं तो बहुत सुंदर लगते हैं ना दिखने में, तो बच्चे लेवाएंगे और खाएंगे। तो इसी चीज़ को मेंशन किया कि बच्चे को ये सब चीज़ें दिखवाइए खरीदते समय, बनाते समय उन चीज़ों को बताइए, दिखाइए कि क्या होता है बनाते समय, पकाते समय वो कलर नहीं रह जाते जो कलर कच्चे में रह जाती है। वहीं खरीदते समय बताइए कि इन चीज़ों को हमें कच्चे खाने भी चाहिए, पौष्टिक होता है, कुछ चीज़ों को हमें पका के खाने चाहिए तो ये ऐसे पौष्टिक होता है। तो बच्चों क्या होता है, खाने के प्रति उत्सुकता बढ़ती है, बच्चे उसमें खाने में क्या करते हैं कि मन लगाते हैं। और आप स्वयं ही अपने काटिए, धोइए, बनाइए, खरीदिए और ला के सीधे परोस दीजिए तो बच्चे ऐसे पूछते हैं कि ये क्या चीज़ है, तो उसमें मन नहीं लगा पाते। तो उसी कहा जा रहा है संतुलित भोजन की योजना बनाने, दिशा निर्देश का अनुपालन करने के लिए अतिरिक्त तो स्कूल जाने वाले बच्चों द्वारा खाए जाने वाले भोजन की मात्रा को जो आई सी एम आर द्वारा अनुशंसित के लिए सारणी आठ को दिखाया गया है। अब ये देखिए सारणी आठ है, यही क्या है, सारणी आठ है, है ना, यही आपका सारणी आठ है। अब इसे देखिए अनाज एवं मिलेट्स वर्ष सात से नौ साल के लिए है, दस से बारह साल के लिए इधर है, तो सारा देख देख जाइएगा। अनाज एवं मिलेट है, दाल एवं फलियां है, भाई दालें वाले ही चीज़ों को तो हम फलियां कहते हैं। दूध एवं उनके उत्पाद है, दूध, दही, छाछ, पनीर, मटर, बटर, मक्खन, ये सब क्या है, दूध के प्रोडक्ट हैं। चौथा है फल तथा सब्जियां, जड़ एवं कंद, हरे पत्ती वाले सब्जियां, हरे पत्ती वाली सब्जियां, अन्य सब्जियां, फल, तरह तरह की सब्जियां फल मिलते हैं ना, तो इसीलिए इसे लंबा कर दिया है कि सभी, और सबको क्या करिए, बच्चे को दिखा के <coughs> लीजिए।
और बनाइए। चीनी और वसा, ये देख लीजिए। सो आज का क्लास हम यहीं ओवर करते हैं। नेक्स्ट अगले क्लास में हम आगे का देखेंगे। आगे क्या है हमें देखना है कि बच्चे के लिए नाश्ता वगैरह किस तरह से हम पोषक तत्वों को सही रूप से तैयार करें, इस चीज़ के बारे में। सो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ क्लास अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट अगले क्लास में मिलेंगे। सो तब तक के लिए फ्रेंड्स, बाय बाय।